Hello friends, welcome back my YouTube channel. कैसे हो आप? आई होप आप अच्छे होंगे। और इस मकर संक्रांति हम बनाने वाले हैं कुछ अलग। हम कोई गुड़ की चिक्की या फिर हम कोई गच्चक नहीं बनाने वाले। हम इस मकर संक्रांति बनाएँगे बहुत ही स्पेशल सी चीज़, बहुत ही स्पेशल सी चीज़ और इसको आप खाकर बहुत ही खुश होने वाले हो। चलो बनाना करते हैं स्टार्ट। देखो हमने ले लिए मखाने। हमने मखाने यहाँ पर एक लगभग एक बड़ा कटोरा ले लिया है। देखो, और इसको हम क्या करेंगे, इसको हम करेंगे ड्राई रोस्ट। ड्राई रोस्ट हम कर लेंगे। घी में हमें इसको रोस्ट नहीं करना है, हम इसको करेंगे ड्राई रोस्ट। ठीक है, अच्छे से हम इसको रोस्ट कर लेंगे। और इस वाली रेसिपी में हम कुछ ज़्यादा भी सामान नहीं डालने वाले, हम इसमें सिर्फ गुड़, तिल और मखाने ही डालेंगे। इसी से ही हमारी रेसिपी हो जाएगी बिल्कुल अलग। देखो हम इसको भूनने के बाद थोड़ा सा चेक कर लेंगे। देखो जैसे हमारे ये बिल्कुल अच्छे से टूट गए हैं ना हाथ से तोड़ने से ही, तो क्या है कि हमारे जो मखाने हैं ये अच्छे तरीके से रोस्ट हो चुके हैं। हमें ज़्यादा नहीं भूनने इसको, इसका जो मॉइस्चर है, जो नमी है वो निकालनी है बस। थोड़ी देर के लिए हम इसको भून लेंगे और उसके बाद रोस्ट होने के बाद निकाल लेंगे अलग बर्तन में। अभी हमें करना क्या है, देखो ये ले लिया मैंने गुड़। देखो मखाने मैंने निकाल लिया अलग बर्तन में, ठंडे होने के लिए रख दी है और गुड़ ले लिया है। और हम क्या करेंगे, देखो यहाँ एक पैन गरम करेंगे, उसमें डालेंगे घी। लगभग एक चम्मच हमें घी डालना है, ज़्यादा घी भी नहीं डालना है, सिर्फ हम एक चम्मच घी ही डालेंगे इसमें। और उसके बाद हम क्या करेंगे, सिर्फ एक चम्मच पानी डालना है, ज़्यादा नहीं, बस एक चम्मच हम पानी डाल देंगे। उसके बाद डालेंगे गुड़, और गुड़ को हम छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे या फिर तोड़ लेंगे, या फिर आप कद्दूकस भी कर सकते हो। ग्राइंड इसको कर लो, इसका बिल्कुल मतलब छोटे-छोटे पीसेस इसके कर सकते हो गुड़ के। ठीक है, मैंने यहाँ पर छोटे-छोटे पीस कर लिए थे। उसके बाद हम क्या करेंगे, इस गुड़ को हम अच्छे से पका लेंगे। चाशनी बनानी है और इसमें कोई भी एक तार वाली चाशनी नहीं बनानी, या फिर हम इसको बिल्कुल ही कलडा नहीं करेंगे, इस बात का आपको ध्यान रखना है। और हम यहाँ पर करेंगे क्या, पेशेंस के साथ आपको बनाना है ये, थोड़ा आपको ध्यान रखना है कि हम यहाँ पर लो फ्लेम पर ही पकाएं इसको। जो हम गुड़ पकाएँगे ना, इसको हम लो फ्लेम रखेंगे उस टाइम, पूरे ही प्रोसेस में हम लो फ्लेम रखेंगे। ठीक है, देखो बिल्कुल आराम से हमारा जो गुड़ है वो मेल्ट हो चुका है। धीरे धीरे मेल्ट होगा, आप आराम से, जल्दबाजी नहीं करनी, या फिर आपको गैस की फ्लेम हाई या फिर मीडियम भी नहीं करनी, हम लो फ्लेम पर ही इसको बनाएँगे बहुत आराम आराम से। बस इसी टाइम थोड़ा सा टाइम लगेगा बनाते टाइम। मेरा यहाँ से पाँच से छः मिनट चले गए थे आराम से। पाँच छः मिनट में ही गुड़ अच्छे तरीके से मेल्ट हो जाएगा, सिर्फ पाँच छः मिनट ही लगेगी, ज़्यादा नहीं लगती। या फिर आपके गैस के लो के, आपकी जो गैस की फ्लेम है उसके हिसाब से टाइम लगेगा, पाँच छः मिनट या फिर छः सात मिनट लगेगी। ठीक है, और अच्छे से हम इसको पका लेंगे यहाँ पर गुड़ को।
और एक बात आपको ध्यान और रखनी है, जिस टाइम हम गुड़ को पकाएँगे ना, उस टाइम हम इसको लगातार चलाते रहेंगे, यहाँ पर हम इसको छोड़ेंगे नहीं, ठीक है, लगातार चलाते रहेंगे। नहीं होगा क्या कि नीचे से हमारा गुड़ पक जाएगा, उससे जो हम मतलब मखाने तैयार करेंगे ना बाद में, तो उससे गुड़ का कलर डार्क आएगा, ठीक है, पकने के बाद डार्क कलर आएगा। देखो थोड़े थोड़े झाग बनने शुरू हो चुके हैं, अच्छे तरीके से हमारी जो चाशनी है बन रही है। मैंने किया क्या है, एक पानी में, एक पानी की कटोरी में इसको निकाल लिया, थोड़ा सा पानी में डाल के हम देख लेंगे। देखो ये अच्छे से टूट गया है। अगर ये खिंच रहा है बिल्कुल रबड़ के जैसे और टूट नहीं रहा है, इसका मतलब बना नहीं है। देखो ये अच्छे से टूट गया है, एक बार खींचने से ही जो हमारा गुड़ था वो टूट चुका है। इसके मतलब यह परफेक्ट, बिल्कुल परफेक्ट बना है। और यहाँ पर डाल देंगे हम थोड़ा सा, सिर्फ थोड़ा सा हम डाल देंगे घी, एक चम्मच, ज़्यादा नहीं, सिर्फ थोड़ा सा घी डालेंगे हम यहाँ पर। इससे क्या होगा, एक तो हमारे जो ये हम बनाएँगे ना मखाने, वो थोड़े सॉफ्ट भी रहेंगे और दूसरी इसमें शाइनिंग बहुत अच्छी आएगी, ठीक है, और टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा। बस थोड़ा सा हमें एक चम्मच घी डालना है। और यहाँ पर आप क्या डालो, सौंठ और फिर काली मिर्च भी डाल सकते हो, वो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप डाल सकते हो अगर डालना चाहते हो। मैंने यहाँ पर स्किप की है, मैंने नहीं डाली, आप डालना चाहते हो तो डाल सकते हो। और उसके बाद हमने क्या किया, यहाँ पर डाल दिया, सिर्फ दो चुटकी डाला है खाने वाला सोडा, जिसको मीठा सोडा बोलते हैं, वो सिर्फ बिल्कुल थोड़ा सा। और उसके बाद देखना आप इसमें झाग आ गई ऊपर, मीठा सोडा डालने के बाद है ना झाग थोड़े और आ गए और कलर भी हल्का सा चेंज हो गया था। सिर्फ मैंने एक मिनट पकाया है, एक मिनट और ज़्यादा चला लिया था इसको मीठा सोडा डालने के बाद। और जो हमारे मखाने थे फिर मैंने वो डाल दिए इसके ऊपर। और इसको हम कर लेंगे अच्छे से मिक्स, बिल्कुल अच्छे से हम मिक्स करेंगे। यहाँ पर मैंने गैस बंद कर दी थी, जिस टाइम ये डाला था ना, मखाने डाले थे, उस टाइम मैंने गैस यहाँ पर बंद कर दी थी। और अच्छे से मैं इसको मिक्स कर लूँगी। उसके बाद हम क्या करेंगे, गैस यहाँ पर ऑन कर लेंगे। देखो जैसे ये कोट हो जाएगा ना पूरा, सारे जितने भी मखाने थे या हमारी जो चाशनी बनाई थी मैंने गुड़ में अच्छे से कोट हो चुका है। उसके बाद हम सिर्फ एक मिनट या फिर दो मिनट के लिए गैस ऑन कर लेंगे। देखो अच्छे से मिक्स हो चुका है। उसके बाद हम क्या करेंगे, अच्छे से कोट हो चुका है गुड़ हमारा जितना था मखाने के ऊपर। और उसके बाद मैंने गैस ऑन कर लिया है। और यहाँ पर हम डालेंगे तिल, जो मैंने तिल लिए हैं ना इसमें वाइट वाले तिल वो, और वो मैंने पहले ही हल्का सा रोस्ट करके रखे हुए थे। पहले ही मैंने जो जितने भी मेरे पास पहले से तिल रखे हुए हैं ना, मैंने सारे तिल अपने रोस्ट करके रखा हुआ रखे हुए हैं, क्योंकि मैं रेसिपी बनाते रहती हूँ, इसलिए मैंने तिल को पहले ही रोस्ट करके रखा हुआ है। अगर आपके पास तिल बिना रोस्ट की हुई है या फिर बिना भुनी हुई है ना, आप एक काम करना, आप उसको थोड़ा सा सिर्फ़ हल्का सा दो मिनट के लिए किसी पैन में डाल कर भून सकते हो और उसके बाद इसमें डालना। ठीक है, मेरे जो तिल थे मैंने पहले ही रोस्ट किए हुए थे, इसलिए मैंने उसको दोबारा से रोस्ट नहीं किया। और आप यहाँ पर जैसे मैंने दो चम्मच तिल डाले आप यहाँ पर तीन चम्मच तिल भी डाल सकते हो अगर आप ज़्यादा डालना चाहते हो। मैंने यहाँ पर सिर्फ़ दो चम्मच तिल ही डाल रहे हूँ और अच्छे से हम इसको मिक्स कर लेंगे, फिर हम अलग बर्तन में इसको निकाल के रख लेंगे ठंडा होने के लिए। और हाँ, निकालने से पहले मैंने किया क्या है, जो बर्तन, जिस बर्तन में मैं निकालूँगी ना, उस बर्तन में मैंने थोड़ा सा घी लगा लिया है, ग्रीस कर लिया है। उसके बाद हम इसको निकाल लेंगे। और बहुत ही सुपर टेस्टी था, ऊपर से तो क्रिस्पी थी ये, और मखाने अंदर से बिल्कुल ही टेस्टी था, सॉफ्ट था। आप एक बार ट्राई ज़रूर करना, बहुत अच्छी, बहुत ही अच्छी टेस्टी यह रेसिपी है। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, अपने फैमिली फ्रेंड के साथ भी शेयर कीजिए। और हाँ, अगर चैनल पे नहीं आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, ठीक है। और हाँ, एक बार इसको आप ट्राई ज़रूर करना, बहुत ही अच्छी और बहुत ही टेस्टी रेसिपी थी, बहुत ही अच्छी थी। और देखो, इसको मैंने क्या किया, हाथ से थोड़ा सा मिक्स कर लिया और इसको मैं पाँच से सात मिनट या फिर दस मिनट के लिए छोड़ दूँगी। दस मिनट बाद दिखाती हूँ। देखो, दस मिनट बाद सारे ये ठंडे हो चुकी है। ठंडे होने के बाद बहुत अच्छे लगते हैं, बहुत ही सॉफ्ट थे अंदर से और बाहर बाहर से बहुत ही क्रिस्पी थे, मीठा था, बहुत अच्छे थे। इस मकर संक्रांति क्यों ना हम नया बनाएँ, कुछ अलग बनाएँ, इसलिए मैंने ये वाली रेसिपी आपके साथ शेयर की है। ये वाली स्वीट जो तैयार की है, आप एक बार ट्राई ज़रूर करना, बच्चों को पसंद आती है और बड़ों को भी पसंद आएगी। इसको सभी खा सकते हैं, बच्चे बड़े बहुत ही चाव से खाते हैं। एक बार आप बना के रख लो और फिर हम इसको स्टोर करके भी रख सकते हैं कुछ दिनों के लिए। अगर वीडियो अच्छी लगी तो एक बार फिर बोल रही हूँ, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए, चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है। बहुत अच्छी है, एक बार आप ट्राई ज़रूर करना और बहुत पसंद आएगी सबको। घर में आपकी तारीफ़ ही तारीफ़ होगी। इस मकर संक्रांति तो ट्राई ज़रूर करना। Thanks for watching.